नाज़रीन, डॉक्टर मोहम्मद नईम ज़राअत ऑफिसर समुंदरी आपसे मुखातब हूँ। इस वक्त हम चक एक सौ छत्तीस गाफ तहसील समुंदरी में मौजूद हैं और ये kaddu का खेत है। ये छः कनाल रकबा है और ये इन्होंने बीस जून को इसको काश्त किया था और दो माह के बाद इसकी तड़ाई शुरू हो गई थी। ये थाईलैंड का कोई एफ़ वन हाइब्रिड जो इन्होंने काश्त किया था और इसमें से अभी तक ये सवा दो लाख रुपए इन्होंने कमा लिया है। इसको तेरह फुट की चौड़ी जो क्यारी है उस पर काश्त किया गया है दोनों साइड पे। और इसमें एक जो ज़रूरी बात यह है कि काश्तकारों के लिए कि kaddu की बेल हमेशा ये जो क्यारी है उसकी एक साइड पे काश्त करनी चाहिए। तो इसमें यह है कि जो kaddu इन्होंने क्यारी की सिर्फ़ एक साइड पे काश्त किया था, वहाँ पर kaddu की तड़ाई भी ज़्यादा हुई है और वहाँ पर बीमारी का हमला भी कम है। तो इसमें इन्होंने एक बैग सिंगल सुपर फास्फेट का इस्तेमाल किया है और आधा बैग इन्होंने काश्त से बीस दिन के बाद डाला था और बाकी जो आधा बैग था जब बीस दिन दोबारा गुजर गए हैं मज़ीद तो फिर आधा बैग डाल दिया था। तो अभी तक इसका इनका चालीस हज़ार रुपये इसके ऊपर ख़र्चा है और सवा दो लाख रुपए इन्होंने इस पर कमा लिया है और छः माह हो गए हैं इस kaddu के लगे हुए। इसका जो शुरू शुरू में ये तकरीबन पच्चीस से तीस जो शॉपर थे ये उतरते थे, तो अभी जो है इसमें कह लें चार से पाँच शापर उतर रहे हैं। तो जो रेट जो kaddu का रहा है ये तकरीबन सात किलो एक शापर में मौजूद होते हैं। शुरू शुरू में जो इस शापर का रेट है इनको छः सौ रुपया फ़ी शापर मिलता रहा है, तो अभी इसका रेट जो है वो चार सौ रुपया हो गया है। इस पर अब एक बीमारी का भी हमला है, इसके लिए इन्हें मैंने तजवीज़ की थी फोलियो गोल्ड। फोलियो गोल्ड नया सवेरा की है ये, इसका इन्होंने फोलियो गोल्ड का एक स्प्रे किया है, तकरीबन आठ सौ एम एल फ़ी जो छः कनाल है वो उसमें स्प्रे किया था इन्होंने, दो सौ एम एल फ़ी टैंकी डाल के, और चार टैंकियाँ स्प्रे की थी। उसके बाद अरिस्टा का सक्सेस एक स्प्रे किया है और अभी जो है वो थायोफनेट मिथाइल सौ ग्राम फ़ी टैंकी में डाल के ये इन्होंने चार टैंकी लगा के उसका स्प्रे किया है। और अब जो बीमारी है उसे हम एंथ्रेक्नोज़ कहते हैं, तो वो बीमारी अब काफ़ी हद तक कंट्रोल में है। तो अभी मैं उस बीमारी की अलामात आपको दिखाता हूँ, kaddu पर उसकी कैसी अलामात हैं और पत्तों पर उसकी क्या अलामात हैं। अब ये देख लें कि पत्ते के ऊपर जो है वो इस तरह के निशान जो है वो बन जाते हैं। ये एंथ्रेक्नोज़ की बीमारी है। इसका बेहतरीन हल तो यही है कि थायोफनेट मिथाइल जो है वो आप सौ ग्राम फ़ी टैंकी जो है उसको इस्तेमाल करें और एक हफ़्ते के बाद उसको रिपीट करें। और ज़मींदार के बकौल जब बारिश हुई है पिछले अभी तकरीबन एक माह पहले, तो उसके बाद ये बीमारी का हमला जो है वो बढ़ गया है।
और kaddu जो है छोटा छोटा kaddu है वो सूखना शुरू हो जाता है। ये आप देख सकते हैं कि kaddu ये ब्राउन हो गया, ये ब्राउन हो के सूख गया है। और इसकी ज़रूरी बात इसमें यह है कि इसमें से स्मेल नहीं आती, ये बू से पाक है। फफूंदी की बीमारी की अलामत ये होती है कि उसमें से स्मेल नहीं आती। जब ये ज़्यादा गल सड़ जाएगा फिर इसके अलावा दूसरे जानदार इस पर हमलावर होंगे तो फिर इसमें से स्मेल आएगी। इसके अंदर जो गिरी है वो सारी ब्राउन हो चुकी है और ये सारा kaddu जो है छोटी स्टेज पे ये सूख गया है। तो उसके बाद जो पत्ता है वो इस तरह पीले होके जो है ना वो सूख जाते हैं। और इसमें से दूसरी जो मैं आपको डिटेल बताना चाहता हूँ, ये kaddu में नर और मादा के जो फूल हैं वो लहदा लहदा होते हैं। ये नर का फूल है और ये मादा का फूल है। इसके आप देखेंगे kaddu लगा हुआ है और ये नर का फूल है, इस पर कोई kaddu नहीं है। और इसमें थोड़ा सा बार आवरी का मसला होता है, तो अगर आपके पास कोई कम बेलें हैं तो फिर आप रुई की मदद से ख़ुद भी इसका जो है ना वो क्रॉस करवा सकते हैं। लेकिन ज़्यादा जो बड़े स्केल पर kaddu लगा होता है तो उसका तो मुमकिन नहीं है। ये आप kaddu देखें कितनी शाइनिंग है इसके ऊपर। तो इस पर इन्होंने जो है ना अभी सिर्फ एक स्प्रे किया है खुराकी अज्जा का। इसमें मैग्नीशियम सल्फेट जो है वो 500 ग्राम है, बोरिक एसिड 100 ग्राम और नाइट्रोफास 500 ग्राम और यूरिया 300 ग्राम। ये सारी चीज़ें लेने के बाद इन्होंने अलहदा अलहदा इसको हल कर लिया है और उसके बाद चार टैंकी पे तकसीम करके kaddu पे इसको स्प्रे किया है। और अब इसकी बेलें ज़बरदस्त हैं और kaddu का आप देख सकते हैं, अभी आपको मैंने दिखाया था शाइनिंग कितनी अच्छी है। तो इस हवाले से फिर kaddu का रेट अच्छा मार्केट में मिलता है। तो इसलिए जो इनका kaddu है वो तकरीबन छः सौ रुपये से शुरू हुआ था फ़ी शापर, जिसमें कि सात किलो kaddu थे, और अभी जो चार तकरीबन या पाँच शापर इनके डेली उतर रहे हैं, तो अभी इनको चार सौ रुपया फ़ी सात किलोग्राम kaddu जो है वो मिल रहा है। तो अब हम ये जैन साहब मेरे राब्ता काश्तकार हैं चक एक सौ छत्तीस गाबे से। अब हम इनसे पूछते हैं कि इस पर कितना ख़र्चा आया है और जो मैं बता रहा हूँ कि सवा दो लाख रुपया कमा लिया, ये खुद अपनी ज़बानी बताएंगे आपको।
जी, इस पे चालीस हज़ार रुपया खर्चा आ गया जून से अब तक, और जो इससे हमारी सेल हुई है वो हुई है सवा दो से दो लाख तीस हज़ार रुपये तक। मतलब अभी मंथली और होगी, अभी हमने फरवरी तक ये काश्त करना है। फरवरी जब कोरा पड़ेगा ना, हाँ जी, फरवरी तक चलाना है।
फरवरी तक चलाना है।
ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਕੋਰਾ ਪਏਗਾ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਖ਼ਤਮ ਕਰ ਦਾਂਗੇ।
जी जी।